तो आज निशा की रसो भी बनाने जा रहे हैं सफेद मतर के छोले जो की बहुत ही टेश्टी बनेंगे और इतने टेश्टी होंगे कि आप इसे रोटी पूरी चाब जिससे भी खाएंगे मन नहीं भरेगा मन करेगा बार बार खानेगा तो चलिए टेश्टी छोले कैसे बनते ह यहां पर मैंने सफेद वाले मतर ले लिए उन्हें भीगो लिए और थोड़े से मेरे पाद छोले रखे हुए थे तो मैंने साथ में दोनों चीजों को भीगो दिया है चोले बहुत कम थे मतलब 1-1.5 मुठी थे तो मैंने वह भी डाल दिया है साथ में यह फूल गया है आप आप रात भर के लिए भी गो दिजे या सुबह तक के लिए सुबह चार पांच घंटे के लिए भी भीगो सकते हैं अच्छे से फूल जाएंगे पानी को तीन चार बार वाश कर दिया है छोलो को और इसको ले लिया है यहां पर देखिए एक कोकर में हम सारे छोलो को पत्ते और एक बड़ी लाइची को इस तरह से कूट देंगे मतलब उसका मोग खुल जाए जिससे कि उसका फ्लेवर और फुजबू पूरे छोलो में आ जाए और इस तरह से डालेंगे थोड़ा सा नमक और नमक डालने के बाद इसमें छोले डूबने तक का हमें पानी डालना पानी डाल दिया है आप देख सकते हैं उपर छोले के ऊपर तक का पानी होना चाहिए इस तरह से नमक मिक्स कर लेंगे और उसके बाद अधकर लगा के हमें पांच सीटी लगानी है पांच सीटी में हमारे छोले अच्छे से पक जाएंगे पकने के बाद फ्यूम इसको खोल के दिखाते हैं तो यहां पर देखे हमारे छोले बॉयल हो गए आप देख सकते कि फट गए हैं हमें इसी तरह से छोले चाहिए थे तो हमारे मटर भी अच्छे से बॉयल हो गया अध्रक और लहसुन को हम इसमें दरदरा कूट लेंगे आप पेश्ट भी ले सकते हैं अगर नहीं को कुटके रख लिया है कि कड़ाई में से वा का तेल डालेंगे आदा चंब चंब छेडischerा जीरा अच्छे से जब दřिखा या इस आछिए निश चेट से ने बार्या च्टक करें शोल है इस तरह से नहीं बारग करने हैं हिए तर दाउम सिध्य दोनें तक नोब तक रखेंगे डालने के बाद रखुआ डाल दोनें तक सात में झाण भूंण थे जाएगा वपा सब्सक्राइब यहां पातर नेसे नहीं तक यहां पने बुरा करना भी तीखी लाल मुच्ट का यूज नहीं करेंगे तो इसे अच्छा समे कर लेना है मिक्स करने के बाद हमने एक बड़ा टमाटर कुट कर आ है तो यहां पर हम कोई चीज भी कट नहीं करेंगे इसको बस इस तरह से मोटे-मोटे टुकडों में कट करके डाल देंगे स्वादनसा नमक डालेंगे छोलो में नमक उबालते समय भी डाला है इसलिए ध्यान रखके यहां पर हमें नमक डालना है और टमाटर प्याज यह सब चीज़े पता ने चलेंगे एकडम पेश्ट से बन जाएंगे मतलब एकडम गल जाएंगे इस तरह से और देखिए नमक डा यह बीजुरत नवी पर्काण करों से लेकर्व दखतें जाने की आज़म पर दोड़ी आय। में अ Сlla Panic होकहे जाया पोर आज सेसर तो हमें यह रिए क्रम प्रम के यह सिस्वेशना के मिन सुथं कि ओपनी चैणेकराना कि आश करतें हो गये ऑट बिल्कुल भीुआ और हमाई टमाटर अप्याज अच्छे से पेश्ट बन गए हैं और एक चमश डाल का स्थोरी मेथी जिसे की छोलो का स्वाथ बहुत अच्छा आता है यह मटर वाले छोले इस तरह से आप बनाए फ्रेंड्स आप सूखे ही खाना पसंद करेंगे कि सोचेंगे कि कटोरी विले और इसीतरा से खाते जाए जये मसाले अच्छे से मिक्स हो गये ही मतलख कस्तोरी में थी अच्छे से मिक्स हो गई तो पानी जो भी बचा था चोलो इसके साथ ही में डाल दिया है यह चोले और ना चोलो में लेंक लिए Weeding Coral soda की इस तरह से चोह बनाएंगे आपको बहुत ट बढ़ेंगे। ऐसे तरह से छोड़ को पकाना है। और च्छोले अच्छे से मिक्स करने के बाद देखिए। इस तरह से दिखेंगे। अब यहां पर ग्रेवी के साफ से आपको पाणी डाल लेना है। जितनी ठिक ग्रेवी खानी या आपको जैसी भी ग्रेवी खानी उससे प भरकर पाई डाल दिया है और इसे हमें धग कर पकाएंगे कि पानी पारे भी छोले में था तो धग कर पकाएंगे 5-6 मिनिट बाद यह देखिए हमारी छोले किते अच्छे इसे पक गए हैं बस अब यहां पर डालेंगे आदा चमच गरम मसाला और इसे अच्छे से मिक्स करें इस तरह से और छोलो का कलर देखिए कितना चाहिए चावल के साथ तो इतने बहतरी लगते हैं कि बस मन करता है खाते जाएए इन्हें अच्छे से कर देना है मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसे एक से दो मिनिट और हम को करेंगे और अच्छे से से इप्रेट हो जाए इस करेंगे बहुत ही सिंपल तरीके समय चोले बनकर रेड़ी है मगर स्वाद कोई भी नहीं कहाएगा कि इतने जट्पट और स्वादिश चोले बने हैं यह देखिए इस तरह से हमने से मिक्स कर दिया और रोगन कितना बढ़िया आया है अब यहां पर डालेंगे हरा धनिया औ हमने मेंने प्ला बपनाइए मड़ और सौण अब करें दाखिए मैं अनिया चरूब गईज़ी मिलते हैं नहीं नहीं वीडियो में thanks for watching this video bye bye friends